सात मार्च के बाद लखपति बनेंगे तीन राशि वाले, बुध और शुक्र का होगा मिलन। राधे राधे मित्रों, स्वागत है आपका मेरे इस YouTube channel Aastha aur Jyotish Gyan में। कृपया करके मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मार्च में बुध और शुक्र का गोचर होने जा रहा है। बता दें कि 7 मार्च को बुध मीन राशि में प्रवेश करेंगे और शुक्र कुंभ राशि में जाने वाले हैं। बुद्धि, तर्क, संवाद, गणित, चतुरता और मित्रता का कारक ग्रह दोनों को कहा जाता है। बुध देव को ग्रहों का राजा भी कहा जाता है। व्यक्ति को इस मामले में शुभ फल मिलते हैं। वहीं ज्योतिष में शुक्र को भौतिक सुख, वैवाहिक सुख, भोग विलास, प्रतिभा, कला, सौंदर्य, रोमांस, काम वासना और फैशन के कारक माना गया है। शुक्र वृष और तुला राशि के स्वामी होते हैं और मीन इनकी उच्च राशि है, जबकि कन्या में यह नीच राशि के होते हैं। शुक्रदेव के शुभ होने पर व्यक्ति का भाग्योदय होता है। व्यक्ति कई प्रकार के ऐशो आराम पाता है। तो चलिए मित्रों, जानते हैं वह कौन सी राशियां हैं जिन्हें इस परिवर्तन से लाभ मिलेगा। पहला, मिथुन राशि, शुभ फल की प्राप्ति होगी, कार्यों में सफलता मिलने की उम्मीद है, नया वाहन या मकान खरीद सकते हैं, परिवार के सदस्यों का सहयोग प्राप्त होगा। सिंह राशि, धन लाभ होगा, जिससे आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत होने की संभावना है। दाम्पत्य जीवन में खुशियां आएंगी, परिवार के सदस्यों के साथ समय अच्छा व्यतीत करेंगे। कन्या राशि वालों के लिए यह समय किसी वरदान से कम नहीं होने वाला है। जीवन साथी का सहयोग मिलेगा, धार्मिक और आध्यात्मिक कार्यों में शामिल होंगे। तो चलिए मित्रों, आज हमने जाना कि 7 मार्च के बाद शुक्र और बुध के राशि परिवर्तन से किन तीन राशियों को लाभ मिलेगा और उन्हें लखपति बनने से कोई नहीं रोक पाएगा। तो चलिए मित्रों, अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए और मेरे इस यूट्यूब चैनल Aastha aur Jyotish Gyan को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसके अलावा मेरे Aastha aur Jyotish Gyan के दर्शक अगर अपनी कुंडली का विश्लेषण मुझसे करवाना चाहते हैं तो यह मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद मित्रों।